अब दिसक्रस किया जाएगा यह आपके लिए टेस्ट भी है क्योंकि आप यह सोचें कि क्या आपको यह पहले से पता था यह नहीं पता था और से पाइंड बोक्स में लाजमी लिखिएगा ताकि आपके नॉलेज के बारे में मुझे भी थोड़ा पता चले तो स्टार्ट करते हैं कि सिंगल कोटेशन माक्स क्यों जोते हैं पंक्टूइशन में अक्सर जब आपकी पैसेज कर रहे हैं उसमें अगर आपको टेशन लिखनी नीए है मतलब कोटेशन लिख रहे हैं उसके अदर मजीद आपने को और कोटेशन लिखनी है तो वहां प्याप सिंगल कूटेशन मार्क का इसतवाल करेंगे कैसे आपको एपंपल से समझाथ हैं जो सिंगल कुटेशन की पैस्ट लिए होगा दोके एक कर अचार्म के अंदर कोटेशन माग होते हैं में कुटेशन के लिए या आप अगर एक कोटेशन लिख रहे हैं उसके लिए वैनेवर आई एक्स्पेइन पंक्टुएशन कोमा समवन आस्थ कोमा वर्ट तब पर्पर्ज ओफ सिंगल कोट्स अब ये आप देखें कि ये में कोटेशन थी whenever I explain punctuation अब उसके अंदर एक और कोटेशन आ गई what's the purpose of single course अब जब कोटेशन के अंदर कोटेशन आती है तो वहां में फिर आपका यूज हो जाता है सिंगल कोटेशन मार्क का ठीक है वैसे तो आप कोटेशन को लिखने के लिए inverted कोमस में आप लिखते हैं उसको डबल डबल कुटेशन माग्स इुज करते हैं लेकिन उन उन जगों पे जहाँन पर आपको कुटेशन के अंदर linger n ी पाड़ जैसे यह वाथ कोटेशन जो थी यह Basically इस कुटेशन के इंदर आ रही है कि तो फिर आप सिंगल कोटेशन मार्क का यूज़ करें तो आप ने जी यह वाली कुटेशन लिख दी वर्स पर पर्पस ओफिस इसको अपने लिख दिया Juliet को यहां नर है एक्सकता कर सिमुटिशन मार्क जाला अप चुंकि मेडु कुरेशन यह वाली थी तो आपने इसको डबल कुटेशन माक से स्टार्ट किया और डबल कुपटेशन capable से करोच किया यह जग तो यहां पे ंज अब यह जडाक दो जुट अब यहां को तो आप यह देखें कि जब भी कुटेशन के अंदर कुटेशन आ रही हो तो आपको स्टार्ट आप करेंगे डबल कुटेशन मार्ग से मेन कुटेशन से अब उसके अंदर जो कुटेशन आप रिखेंगे वह आप रिखेंगे सिंगल कुटेशन मार्ग से और जब आप क्लो ordinate quotation आप कहा सकते हैं इसको जो quotation के अंदर quotation आई है तो यह आपका rule होता है single quotation mark का और double quotation mark यूज करने का और single quotation mark यूज करने का जो basic rule है वो यह ही है कि जब quotation के अंदर कोई और quotation आ रही हो तो फिर आप उसको double quotation mark से नहीं सिंगल कृटेशन मार्ग से उस कृटेशन को लिखेंगे जो कि दूसरी कृटेशन के अंदर आ रही है और जो मेन कृटेशन है आप उसको डबल कृटेशन मार्ग में लिखेंगे लेकिन जो उसके अंदर आ रही है उसको आप सिंगल कृटेशन मार्ग से लिखेंगे जब एं आपको आना चाहिए और जब राइडिंग कर रहे होते हैं अपना कोई भी पैसे लिख रहे हैं तो वहां भी आपको यह रूल पता होगा तो आप ठीक थी कैसे लिख सकेंगे तो यह चोटा रूल है पोर्टन रूल है आपके रेटिंग में बड़ा फर्क डलता है आपको पता थैंक यू सो मुझ